असलाम अलेकूम, वेलकूम, साहरा सत्तानी किचन चैनल, और आज मैं डिनर में बना रही हूँ वाई चीकन, आपने देखा होगा के बहुत अलग तरीक से बनाया जाता है, तो मैं समझ दीथी कि यह साहरा सत्तानी स्टायल में वाई चीकन बन रही है, तो इसमें जो मसाले और इसके अंदर क्या मसाले पड़ते हैं और वाइट चिकन आपने देखा होगा लेकिन उसको हम अपने तरीके से भी बना सकते तो आईए मैं बताती हूं जो मैं अपने तरीके से बना रही हूं तो इंशाल्ला आपको बहुत अच्छी लगेगी तो आईए देखते हैं सॉल्ट इसमें डालीजें टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट इसमें डालीए और एक चमज भरके ब्लैक पेपर लीजिए और हाथ की मदद से आप इसको अच्छे से मारिनेट कर लीजे और चिकन के अंदर बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए जब आप चिकन साफ करते हो तो उसक अच्छे से आप हाथ से उसका सानी चोल लीजिए बिल्कुल भी पानी नहीं है यह ड्राइ चिकन एक दम इसी तारीके का चिकन चीह जो हमको मैरिनेट करने के लिए लगता है एक पैन ले लीजिए जिसमें आपको यह पुरा ग्रेवी तयार करना है वही पैन लीजिए आप इसको आप इसके अंदर फ्राइ करने के लिए छोड़ दीजिए इसको आप इसके अंदर फ्राइ करने के लिए छोड़ दीजिए इसको आप इसके अंदर फ्राइ करने के लिए जो मसाला है यह सारे मसाले का हमें एक अच्छा खासा पैस तयार करना है तो सबसे पहले मैं इ पहले इसको अच्छे से थोड़ा पाने दालके चला लीजे इस तरी की का फाइन पेस तयार होने के बाद जो बिरिस्ता है वो भी आप इसके अंदर ले लीजे जैसे ड्राइफूट आप देख रहे हो तो यह ड्राइफूट मैंने बिल्कुल अलग-अलग टेस्ट के लेके ए और यह जो रोस्टेट बदा में तो यह थोड़ा फ्लेवर वाले रहते है यह रोस्टेट बदा में और इसके साथ यह ब्लैक पेपर काजू है और इसके साथ जो रेट चिली पाउडर वाला जो काजू होता है थोड़ा टेस्टी होता है यह चटपटा वाला यह वो है और कोई भी चीज के जैसे के खर्बूजी के हो या पंकिन के हो वो शीट आप ले सकते हो बीज जो यह मैंने पंकिन बीज लिए तो यह सारे ड्राइफूट है मेरे और इसी के साथ जो पढ़ते हैं मसाले तो यहां जैसे आप देख रहे हो यह बिरिस्ता है जो बजार में भी आदा ही लिए और यह जीरा धनिया पाउडर जो मिक्स बजार में मिलता है यह दित जीरा और धनिया पाउडर और यह सारे गरम मसाले का जो पाउडर होता है मैं घर पर बनाती हूं यह सारे गरम मसाले का पाउडर है और यह है रेड चिली फ्लेक्स और इसी के साथ में तो इसको सबसे पहले में black pepper और salt से इसको marinate करके इसको में fry करने वाली हो और उसी के साथ में जहाँ जैसे के हमारी सब्जी तयार हो जाती है यह चिकन मसाना तयार होता है तो हम उपर जे गार्निशिंग के लिए हरा धनिया दालते तो उसकी जगा पे मैं कस्तूरी मेति दलने सबसे पहले हम करते है चिकन को marinate black pepper और salt के साथ salt इसमें डाल लिए टेस्ट के हिसाब से salt इसमें डालिए और एक चमज भरके black pepper लिजी आप यह देखिए और हाथ की मदद से आप इसको अच्छे से marinate कर लिजे और चिकन के अंदर बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए जब चिकन साफ करते हो तो उसको किसी चनी के अंदर निकाल के आप रख लीजिए और जब मैरिनेट करने चिकन लेते हो तो उस वकद भी पानी अच्छे से आप हाथ से उसका सानी चोड लीजिए देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं यह ग्राय चिकन एक दम इसी तरीकी का चिक चिकन चिये जो हमको मैरिनेट करने के लिए लगता है यह जो मसाला है यह सारे मसाले का हमें एक अच्छा खासा पेस्ट तयार करना है तो सबसे पहले मैं इसमे डाल रियो गारलिक जिंजर ग्रीन चिली और जो आदा प्यास दिया था मैंने बो जो बिरिस्ता है वो बाद मे आप डालिए पहले इसको अच्छे से थोड़ा पाने डाल के चला लीजे इस तरीकी का फाइन पेस तयार होने के बाद जो बिरिस्ता है वो भी आप इसके अंदर ले लीजे पाने का थोड़ा थोड़ा इस्तिमाल किजे क्योंकि अगर एक साथ आप पाने डालोगे तो वह और जादा पतला हो जाएगा पतला नैज शीक तिक छेई जो मसाला बुंद ना है करे देखे चिकन इस तरीके से प्राइन हो जाना चाहिए किपर ये मसाले के साथ भी थोड़ा बुंदा रहता है ये जो ब्लैक तेर्प्टर का जो टेस्ट ऊटा फ्लेवर होता है ये पूर जब ड़े जो तेश तयार किया है, इसको आप शोलड़ी जो आप शोल दीजें, अच्छे से इसको साथे कीजें, बहुत लाज अब खुश्बु आरहिए इसको अनर से, पाशाल आलाब अच्छे से भूनना है आपको क्योंकि सारे कच्छी मसाले तो जो इसके जो स्मेल है कच्छा पने वो पूरा चले जाना चाहिए तब तक आप इसको भूनते रहिए तो और थोड़ा इसको भूनने में टाइम लगेगा तो अब तक हमने जो ड्राइब पूर्ट है उसका भी पेस्ट बनाना है तो चलिए वो पेस्ट बना लेते जिसे सारे ड्राइब तो मैंने आपको बताई थी तो मुझे इसमें हलका सा बिल्कुल स्वीट पन चाहिए रहता और यह सारे चीजों को लेकर आप अच्छा सा पेस्ट बना ले अकाड़ा पेस्ट तैयार कर लिए बिल्कुल गाड़ा भी नी होना चीं़ा और बिल्कुल पद्ला भी नहीं होना चीं़ Georg दर में आतो से तरीके का पेस्ट पैस्त और जो रेट चिली फ्लेक्स है यह भी आप डाल लीजे इसके अंदर अब इसको फिर से आप अच्छे से भून लीजे आज को कर लीजे पास और इसी तरीके से आप भून लीजे तुर आप पांच मिनिट इसको भूनने के बाद पिर हम दूसरी चीजे इसमें आइड करेंगे हमने ओएसमे पेर्ले ही नमक डाल लिएर ते तो पहले आप यह डाले स्पहलने के बाद मसाग शोटे किजिए उसके बाद टेस्ट केजिआ आपको लगे के मारा नमक का में तभी आप इसमें नमक डालना क्योंकिमे आइसे ही करने बाली हो अच्छे से आप यह मसाले के अंदर सारे इसको चिकन को चला लीजिए उसके बाद आप नमक पेस्ट किजिए उसके बाद इसकी सब दूसरी जो अभी आइड करना है उसकी बारी है मैंने आधा ग्लास पानी और नमक पेस्ट करने के बाद मुझे नमक कम लग राता था हो डालने के बाद भूजें के बाद इसको मैं बास से साथ मिने दखकन लगा के छोड़ दी थी तो यह देखिए ओल इसका सारा उपर आ चुका है तो एक बार इसको अच्छे साब चला ली आप इसको अच्छे से सारा मिक्स कर लीजे यह देखिए लग रहे है ना वाइट चिकन लेकिन थोड़ा अलग स्टाइल वै थोड़ा अलग मसाले और थोड़ा अलग तेस्ट के साथ अब इसको आप 5 मिने अच्छे से इसको बौइल होने दीजे इसके बाद जो हमने कास्तूरी मेथिय उसकी अपर से इसको चिरकना है और जब यह ज़ंडा हो जाए तो इसके अपर आदा निमोनी चोड़के आपको सब करना है तीकनेस आपके उपर है आपको कितनी थिकनेस चाहिए क्योंकि मैं जादा इसको ग्रेवी नहीं बनाती हूँ इतनी थिकनेस होनी क्योंकि गार्लिक ब्रेड हो या फिल अच्छा पराठा हो उसके साथ यह बहुत टेस्ट देता है तो इसी तरीकी की तिकनेस ही हो जब यह बिल्कुल तयार हो चुका है तो बस इसकी गार्निशिंग की बारी है तो जो कस्तूरी मेती है इसको ड्राय करके मैंने दर्दरा जब इसकी स्टीम पूरी तरीके से अंदर उतर जाए तब आप जब खाने को निकालोगे एक निम्मू या जो भी आपके टेस्ट के हिसाब से हाप निम्मू उसको निचोड़ना है और उसको रूटी हो या पी जो ब्रेड होता है उसके साथ खाये बहुत लाजवाब लगत बटर चूटनी जैसा लग रहा ना बिल्कुल यह हो गया रेडी तो हम जा रहे खाने के लिए और इंशाला बनाईये ज़रूर क्योंके घर के मसालों से तो बना है और बिल्कुल अलग टेस्ट है और बिल्कुल अलग स्टाइल का वाइट चिकन है तो इंशालाला आप मेरे स्टाइल का बनाना चाहते है तो सेम बनाईये खाईये और अपने बच्चों को और अपने जो भी दोस्त पर आने उनको खिलाईये और अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सस्क्राइब जरूर कीजिए और निच्छाला हमेशा दुआओं में याद कीजिए अल